समुद्र में नौसेना दिखा रही है अपना पराकर तो हवा में एक के बाद एक उड़ते जंगी जहाजों ने दुश्मनों के लिए खीची लखिये और जमीन पर दहारते थल सेना के तोप दिखा रहे हैं अपनी धमक सैने अभ्यास की ये वो तस्वीरे हैं जिसकी वज़ा से आज रूस और बेलारूस का हर दुश्मन कहीं न कहीं परिशान होगा तस्वीरे रूस और बेलारूस की उन जगों की हैं जहाँ पर दोनों देशों के बीच जबरदस्त तरीके से सैने अभ्यास चल रहा है जबिट 2021 नाम के इस सैन्य अभ्यास में दोनों देशों की तीनों से नाएं एक दूसरे के साथ मिलकर हमले और हिफाज़त के फौजी पैतरों का अभ्यास कर रही है रूस और बेलारूस की सर्जमी पर हो रहा ये सैन्य अभ्यास कितने बड़े पैमाने पर हो रहा है ये इस से पता चलता है कि इसमें दोनों देशों के दो लाख सैनिक हिस्सा ले रहे हैं 80 लडाकों विमानों के साथ साथ कई हेलिकॉप्टर्स भी इस युद्धा अभ्यास का हिस्सा है इस अभ्यास में दोनों देशों के 15 समुदरी जंगी जहाद भी शामिल है माना जा रहा है कि इस सैनिय अभ्यास रूस और उक्रेन के बीच पढ़ते तनाव के चलते किया जा रहा है हाला कि रूस के उपरक्षा मंत्री इसे अपने देश के सुरक्षा से जोड़ते हुए पूरी तरह रक्षात्मग बता रहें